अगर वो मस्जिद की दीवार भी तोड़ी गई थी तो ये सुप्रीम कोर्ट का आदेश है, चाहे मंदिर हो, मस्जिद हो, गिरजाघर हो, गुरुद्वारा हो, गैर कानूनी ज़मीन पर बिना पूर्व अनुमति के नहीं बनाई जा सकती है। तो वो वो मान लीजिए तोड़ दिया है, वो चाहे रमज़ान हो चाहे कृष्णाष्टमी हो, जो अधिक उन्होंने कहा है ना कि भाई उनसे वहाँ तनाव की स्थिति थी, हम आधार उसी को बनाया है वो।
नहीं आधार जो भी बनाया आधार तो आप, आप, आप आधार तो खेमका के लिए आपने क्या बनाया सबको पता है।
लेकिन लेकिन हाँ, लेकिन कारण वही है, कारण यह है कि जो समाजवादी पार्टी या दूसरी पार्टी के भी लोग जो वहाँ, वही ना, नहीं नहीं, जो वहाँ स्थानीय, चाहे वो बालू काट के हो, सुनिए ना, बालू काट का हो चाहे नदी के पेटी से पत्थर काट के हो, जिनको वो लाभ मिल रहा था उनको क्षति पहुँची है।
सवाल है जी तमाम पार्टियाँ हैं वो कोई पार्टियाँ उसमें छूटी हुई नहीं है। जो सोनिया गांधी जी
650 डंपर उसने जब्त करा लिए, उसने 15 पुलिस की एक टीम बनाई है जिसकी कि कोर्ट ने प्रशंसा की है, सारा किया।
जी वो तमाम मैं मैं मैं
तो मैं यही कह रहा हूँ कि आप ये देखिए कि इस समय जो सो कॉल्ड समाजवादी पार्टी है उसमें समाजवाद कितना बचा हुआ है। वो नहीं, इस
नहीं नहीं ये तमाम पार्टियाँ हैं अवधेश जी जो जो सवाल आप मैं मैं जो सवाल को एड्रेस जी
नहीं नहीं, जो जो बात आप कह रहे हैं, मुझे मुझे एक लाइन में सिर्फ़ छोटी सी बात कहनी है। देखिए, आपने एक बात कही दिलीप भाई कि आप जितने भी ये जो ईमानदार लोग हैं, इनको सरकारें मदद नहीं करती, राजनेता मदद नहीं करते।
राजनेता प्रताड़ित करते हैं इसलिए कि वो कुछ उन्होंने कुछ किया।
लेकिन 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 मैं फिर अपनी उसी बात पे लौटूँगा। इस देश की सवा सौ करोड़ आबादी में से हम 25-30 करोड़ राजनीतिक और राजनीतिक पार्टियों को निकाल दें।
25-30 करोड़ कहाँ से?
मैं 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 एक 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 बिल्कुल
हम मेंबर हो जाएँगे,
बाकी सौ करोड़ लोग
मान मेरा कहने का मतलब यह है कि दुर्गा शक्ति नागपाल ने जब यह कार्य किया, उस क्षेत्र के जिस आदमी ने जो एमएलए है और एसपी से है, समाजवादी पार्टी से, जो सत्ताधारी पार्टी है, क्या जिस जनता जो आज टेलीविज़न पे बात करते में साथ खड़ी नज़र आती है, फेसबुक पे कमेंट करने में साथ नज़र आती है, क्या ये जनता इसी दुर्गा शक्ति नागपाल के इस कार्य के लिए, इस ईमानदारी के लिए, उस बेईमान अफसर जिसने कहा कि मैंने 41 मिनट में इसको ट्रांसफ़र कर दिया, कम से कम पूरे राज्य में नहीं, नोएडा में उसको सजा देने के लिए बाहर आएगी?
मेंबर हैं।
यही सबसे बड़ा सवाल है कि हमारे देश की जनता बहुत सारी चीज़ें कहती है, आम आदमी बहुत सारी बात करता है, लेकिन जब डिसीज़न का वक्त आता है तो वो मुसलमान हो जाता है, वो हिंदू हो जाता है, वो यादव हो जाता है, वो दलित हो जाता है, और इस तरीके से वो नेता आगे बढ़ते हैं। लिहाजा बात में वही लोग मुँह चढ़ाते हैं कि आपने तो बहुत बड़ी बात की थी, बड़ी ईमानदार है, मुझे तो इस, इस, दे, इस देश के लोगों ने सर्टिफिकेट दे दिया है कि मैं अच्छा हूँ। तो ये जो सवाल है, ये मीडिया का जो आज सपोर्ट है, जो मीडिया इसको हाईलाइट कर रहा है, क्या इस देश की जनता भी ऐसे लोगों के प्रति खड़ी होगी और उस जगह से उन बेईमान लोगों
प्रसाद जी वो खड़े क्यों नहीं होते? वो खड़े क्यों नहीं होते
देखिए
वो नहीं होते।
हैं?
जन उद्वेलन, इसको देखिए, ये बहुत गहरा, इन्होंने जब प्रश्न उठाया है, यही मैं कह रहा हूं, गहराई से इसको देखिए।
ये ये ये
इस समय क्या है हमारे पास, हमारे तीन, हमारे समाज में एक तो राजनीतिक वर्ग है, उसने क्या किया है कि मैं बार बार कहूं, निहित स्वार्थियों का एक तत्व खड़ा कर दिया है। अब मैं एक उदाहरण के लिए बोलिए कि एक बिल्डर उसने बना दिया है, उस, उस बिल्डर के 500 जो है मजदूर काम करने वाले उस क्षेत्र में होते हैं, उस बिल्डर को सरिया देने वाले हैं, उस बिल्डर को सीमेंट देने वाले हैं, उस बिल्डर के यहां जो है रंग भेजने वाले हैं, और वो पॉलिटिक्स से जुड़ा हुआ है, वो कभी खड़ा नहीं हुआ। एक तो यही स्थिति हमारे देश में हो रही है।
दूसरी स्थिति है कि इस बाज़ार पूंजीवाद की व्यवस्था ने आदमी को अपनी आवश्यकताओं में इतना सिमटा दिया है कि वो चाहते हुए भी खड़ा नहीं हो सकता है। और तीसरा, जिसकी ओर यह इशारा कर रहे हैं, मैं बार बार इसलिए आपको कहता था कि भ्रष्टाचार केवल प्रशासन और कानून का विषय नहीं है, यह सामाजिक सांस्कृतिक विषय है। हमारा समाज का अधिकांश वर्ग स्वयं ही अपने आचरण में भ्रष्ट है, वही आज भ्रष्ट नहीं है जिसको अवसर नहीं मिल रहा है। यह तीसरी स्थिति है।
अरे सवाल।
नहीं, यह चौथी स्थिति है कि हमारे देश को संसदीय लोकतंत्र में समाज को दिशा देने का काम नेताओं को करना है।
जी।
वो गांधी करते थे एक समय, वो नेहरू कर सकते थे, वो आज के समय में अटल बिहारी वाजपेयी भी कर सकते थे कुछ हद तक, वो उस समय दीनदयाल उपाध्याय, राम मनोहर लोहिया, डॉक्टर अंबेडकर कर सकते थे। लेकिन आप एक कल्पना करेंगे कि ज़िंदगी भर नौकरी करने वाला मनमोहन सिंह, जिसको कि जिसको कि कृपा से प्रधानमंत्री बन गया है, वो देश में लोगों को ईमानदार होकर के और न्याय के लिए संघर्ष करने का आह्वान करे, वो नहीं हो सकता है। तो हमारी राजनीति यहाँ इस मायने में फेल्योर है। तो इन सारे कारणों को जब आप मिलाएँगे ना, तभी मालूम होगा।
लेकिन ये तमाम चीज़ें बिल्कुल अवधेश जी ठीक है, मेरा सवाल है जी।
नहीं, इसका एक परिणाम क्या आ रहा है? नहीं नहीं, मैं ये कह रहा हूँ, इसका परिणाम ये आ रहा है कि हम चाह के भी बहुत सारे लोग सही स्टैंड नहीं ले पाते हैं, क्योंकि समाज भी उनके साथ खड़ा नहीं होगा।
ठीक है ठीक है ठीक है। धर्मानी जी, आखिर ये ईमानदार अधिकारी जो सब कुछ दांव पे लगा के ईमानदारी से काम करना चाहते हैं, वो क्या करें?
देखिए <clears throat> अभी
आज अशोक खेमका बयालीस साल में आप कह रहे हैं,
21 साल के
इक्कीस साल में,
इक्कीस साल में बयालीस बार तबादले उनके हुए।
कैरियर में 42 ट्रांसफ़र,
दुर्गा शक्ति नागपाल ने शुरुआत नहीं की, वो सस्पेंड कर दिया गया।
अट्ठाईस साल की एक लड़की।
आप देखें सुब्रत सक्सेना है, कई सारे हैं, नाम अनगिनत हैं।
चार्जशीट कर दी गई। पंकज चौधरी हैं, यूनुस हैं, हिमाचल प्रदेश में हैं, अभी
देखिए मैं
क्या
सूर्यवंशी का मामला है।
मैं मैं देखिए आपको एक बात बताऊँ कि अभी अवधेश भाई ने एक बहुत महत्वपूर्ण बात कही।
करें ये? जी,
मुझे लगता है कि अफसरशाही के कोई भी पक्ष में नहीं है ये निरंकुश।
ये अफसरशाही की बात नहीं है, हम अफसरशाही की बात जी
इसके मैं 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 कहीं एक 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 मिनट मुझे मैं मैं कुछ मैं दो मिनट आप मुझे दीजिए, मैं आपकी बात का ही प्रश्न दूँगा। थोड़ा मैं आपको बताना चाहता हूँ बैकग्राउंड। मेरा यह कहना है कि कुछ राजनेता जिनको अच्छा एडमिनिस्ट्रेटर माना गया है, जिनमें चौधरी बंसीलाल का नाम भी आता है, जिन्होंने इन लोगों से काम लिया है, उनके ऊपर कोई बहुत ज्यादा एलिगेशन भी नहीं। मैं मैं इसलिए बताना चाह रहा हूं आपको कि वो भी अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये कहा करते थे कि ये अफसरशाही बिगड़ैल घोड़ा है, इस पर इसको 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 चलाना।
उसको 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 मैनेजमेंट का सवाल नहीं है धर्मानी साहब, ये सवाल जो है कि जो जी।
एक एक मैं कुछ और कह रहा हूं, आप एक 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 मिनट मेरी बात सुनिए, आप मेरी पूरी बात सुनिए।
जी।
जनसेवक कहलाते हैं राजनेता जो सत्ता में आते हैं, और इनको नौकरशाह कहा जाता है।
नहीं, पब्लिक सर्वेंट है ये भी, ये भी यहाँ ये भी पब्लिक सर्वेंट है।
मेरा ये हाँ पब्लिक सर्वेंट, वो नौकरशाह, मैं मैं हिंदी में बोल रहा हूं, नौकरशाह कहलाते हैं, और ये जो है जनसेवक है, अपने आप को कहलाते हैं। आप ये देखिए, इसके अंदर सेवक गायब हो गया है, और वहाँ से नौकर गायब हो गया है।
मैं वहाँ पे मैं मैं, मैं आपको इसलिए समय चुकी का मैं कह रहा हूँ जो लोग ईमानदारी से जनसेवक बन के काम करना चाहते हैं चुनौतियाँ उनके लिए हैं समस्या उनके लिए हैं।
ये ये जो ये जो घाल मैं ये
वो लोग आज चाहे तो चाहे ट्रक से कुचल के मारे गए हो चाहे हत्या कर दिए समस्या उनकी है। आप जो अफसरशाही और नौकरशाही की बात कर रहे हैं वो एक अलग है।
अरे दलदल पर दलदल पर आप ट्रेन चलाना चाहते हैं, भ्रष्टाचार बेईमानी की पूरी दलदल पर आप चाहते हैं
आप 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 आप, आप जो दिक्कत है वो इनके लिए ये क्या करे? बड़ा सवाल ये है।
बात यह
कि कोई
जी।
है कि इस समय इस समय जो ईमानदारी की आप बात कर रहे हैं आप ये बताइए कि कौन सा नेता आज की तिथि के अंदर आपको जनसेवक के रूप में नज़र आता है?
ईमानदारी की ट्रेन चल जाए। धर्मानी जी,
मैं इसलिए आपको यह बात कहना चाह रहा हूँ।
नहीं, मैं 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 बस समय बहुत कम है मैं सिर्फ़
हमारे
मेरा यह कहना है
एक मैं सवाल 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 मैं
सामने तो एक नाम है भूपेंद्र धर्मानी
नहीं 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 वो आप देखिए मैं जन मैं कोई नेता नहीं हूँ।
नहीं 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 सवाल सवाल बहुत सारे मैं नहीं नहीं आप नेता नहीं है आप पत्रकार हैं मैं ये कह रहा हूँ।
और दूसरे पुष्पेंद्र कुलश्रेष्ठ भी अब हो रहे हैं।
नहीं मेरा बहुत बहुत कम समय है मैं सिर्फ़ ये जानना चाहता हूँ जो ईमानदारी से जो लोग काम कर रहे हैं आज देश के किसी भी हिस्से में कोई भी अधिकारी है जो काम कर रहे हैं ईमानदारी से जो लोग सेवा करना चाहते हैं जो पब्लिक सर्विस जिन्होंने ज्वाइन किया है कि अच्छा काम करके कुछ सार्थक कंट्रीब्यूट करें अपने आप को चुनौतियाँ उनके लिए है। चुनौतियाँ उनके लिए नहीं है जो राज
ये गंभीर चुनौतियाँ हैं। देखिए दिलीप जी ये जो आपने विषय कहा है ये गंभीर चुनौती है और इसके लिए मुझे लगता है कि आम जन को आम जन जब तक आगे नहीं आएगा आपके सामने
नहीं दिलीप इसमें चुनौती नहीं है। इसमें
इसमें आम जनता क्या करेगी?
नहीं लेकिन एक
आप अधिकारी काम कर रहा है उसको आपने सस्पेंड कर दिया।
आम जन को आम जन को उनके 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 प्रोटेक्शन के
नहीं नहीं लेकिन लेकिन नहीं लेकिन दिलीप इसमें एक ये भी तो देखें ना कि ये ये कोई आइसोलेशन में नहीं हुआ है।
इसमें आम जनता के हाथ में तो
जब समाज की सारी जितनी भी लेयर है वो भ्रष्टाचार में डूबी हो और ऐसे में कोई ईमानदारी की बात करें तो लोग कहेंगे ये पागल हो गया है। आप ये भी देखें इन लोगों के सामने संकट ये है कि आप ये देखिए कि यही लोग हैं
आप जिन्हें पागल कहते हैं आप जिन्हें सनकी कहते हैं वो वो बुनियादी तौर से ईमानदार रूप से कुछ काम करना चाहते हैं।
वो वही मैं वही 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 मैं कह रहा नहीं मैं आपको एक छोटी सी मिसाल
तो उनको उनको कैसे समाज व्यवस्था
मैं कह रहा हूँ तो समाज तो देखिए सबसे पहले तो उनको सिस्टम से सपोर्ट चाहिए वो तो नहीं मिलने वाली। मैं आपको एक ईमानदारी बता रहा हूँ हम लोगों के दौर में हमको टीएन सेशन बड़े बड़े ज़बरदस्त अफसर थे और उन्होंने देश में ये कर दिया।
खैरनार साहब थे।
मैं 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 टीएन सेशन की बात करा रहा हूँ।
जी।
जब टीएन सेशन साहब राष्ट्रपति का चुनाव लड़ना चाहते थे तो पूरे इस देश में उन्होंने हर एक के दरवाजे खटखटाए कि भाई मुझे प्रपोजल के लिए सात एमपी का नाम चाहिए। वो नहीं मिला और आखिर में वो शिवसेना के पास गए, उनके पास भी कुछ लोग कम पड़ गए। मैं सिर्फ़ यही बात कह रहा हूँ कि ईमानदारी एक तो बड़ा निजी है, इन अफसरों के लिए बड़ी मुश्किल है और ये इस पूरी व्यवस्था में इतनी माइक्रोस्कोपिक माइनॉरिटी है कि ये सरवाइव कितने दिन तक करेंगे मुझे नहीं लगता। यही लोग कुछ दिन के बाद में सस्ता और व्यवस्था से समझौता कर लेंगे और अपना जीवन, आखिर उनका भी निजी जीवन है, उनके भी बच्चे हैं, उनके भी घर है।
जो लोग समझौता नहीं करना चाहते हैं उनके उनके लिए उनको उनको
तो जो नहीं करना चाहते उनको देखिए सत्ता, उनको
तो आप
कैसे आप उनको कैसे आप
सत्ता ने बाहर कर दिया, उनको सत्ता ने
दूसरे रूप में क्यों नहीं देखते? देखिए,
जी।
बाहर कर दिया।
हम लोगों ने हालाँकि अब समय एक पहलू पर ध्यान नहीं दिया, लोक प्रशासन जिसको पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन कहते हैं, मूल तो यहाँ वो खत्म हो रहा है इसके कारण, क्योंकि क्योंकि संसदीय लोकतंत्र में जो पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन है वो व्यवस्थापिका कार्यपालिका दोनों में आती है वो।
वो लोक प्रशासन का एक ढांचा इसमें बना हुआ है जिसमें नौकरशाही की आवश्यकता हमको पड़ रही है, करना ही है, वो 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 इसमें खत्म हो रहा है। लेकिन आप जो प्रश्न कर रहे हैं, मैं आपसे जरा इसको दूसरे रूप में देखिए।
बहुत कम समय है हमारे पास।
हाँ, बहुत कम समय है। मैं कहीं कलेक्टर बना हुआ हूं, मुझे सस्पेंड कर दिया जाता है, क्या मुझे ईमानदारी से काम करने के लिए वही पद चाहिए? नहीं चाहिए।
नहीं, कहीं पे भी लो, लोग काम कर रहे हैं जी,
पहले मैंने पूरी बात सुनिए, आ, आ, आप टोक दे रहे हैं। ये मैं मानता हूं आपकी बात से मैं पूरी तरह सहमत हूं कि अगर एक ईमानदार अफसर जो ईमानदारी से काम करना चाहता है, उस, उस, उसको जो सहयोग समर्थन, सहयोग और समर्थन ही नहीं, उसको पुरस्कार <laughs> मिलना चाहिए, उसके जगह उस, उस, उसको तिरस्कार मिल रहा है।
उन्हें सहयोग और समर्थन मिलना चाहिए व्यवस्था से। आप ये दे, हाँ बिल्कुल।
लेकिन मेरा यह कहना है कि अगर मुझे काम करना है तो मुझे किसी पद की आवश्यकता नहीं है। मैं इस देश के उन नौकरशाहों से भी पूछना चाहता हूं कि अगर पद चला गया है तो क्या बिना, सुनिए सुनिए, ये दोनों पद नहीं, दोनों आएगा।
नहीं, सवाल पद का नहीं है, नहीं, नहीं, मैं पद की बात नहीं कर रहा हूं, मैं चूंकि मैं मैं मैं
इसका एक पहलू है कि अगर वो बिना पद के खड़ा होकर के नेताओं से लड़ाई लड़े तो यही नेता कल दूसरे नौकरशाह के साथ ऐसा करने की कोशिश नहीं करेंगे, ये जनता के बीच भी जा सकते हैं।
मैं मैं, मैं देखिए आप आप बिल्कुल सब, मैं मैं नहीं, एक, एक सेकंड, मैं, मेरी एक बात को आप सिर्फ ये कहना चाहता हूं कि समय चूंकि बहुत कम रह गया है, और आप ये देखिए, आप जो बात कह रहे हैं बिल्कुल उचित है, उसमें मैं कि लेकिन जो लोग, चाहे एक आदमी हो चाहे कहीं पे भी हो, कहीं पे भी हो, किसी भी जगह पे ईमानदारी से काम कर रहे हैं और उन्हें जिस तरह की, जिस जिस रास्ते से, जिस प्रताप और जिस उनके परिवार को आप आप खेमका, आज आप ये
आप, आप इसको, अब मैं इसके उदाहरण दूंगा दुनिया में। प्रताड़ना नहीं, प्रताड़ना है ये, ये उत्पीड़न है, अपमान है, प्रताड़ना है, सब कुछ है।
आप ये देखिए, खेमका कहते हैं जब से उन्होंने Robert Vadra की फाइल की उस पर कार्रवाई शुरू की, उनको लगातार तंग किया जा रहा है। ये उन्होंने उसमें रिपोर्ट में कहा है, उन्होंने दावे किए। आप दुर्गा शक्ति नागपाल को ले ले, मैं मैं आप आप ये देखिए, नहीं नहीं बहुत सा मैं कह रहा हूं, आप सत्येंद्र दुबे की हत्या हो गई, देखिए आप वहां पे नरेंद्र कुमार की हत्या हो गई, आप देखिए ये क्यों फिर जान पे लगाएं?
नहीं, आईएएस ऑफिसर को सस्पेंड कर देना ये साधारण घटना नहीं है। उसको तो नरेंद्र कुमार को तो कहा कि एक्सीडेंट
दिलीप भाई, यही बात, ये
ये ये क्या सवाल
में मर गया।
जो ये जो बात आप कह रहे हैं कि जिन दो लोगों की हत्या हम कह रहे हैं, सत्येंद्र दुबे की बात कह रहे हैं, नरेंद्र, ये इन अफसरों के लिए, ये वही वही मैं कह रहा हूं, मैं वही कह रहा हूं कि ये ये समस्या इसलिए ज्यादा होगी कि इन ईमानदारों के सामने कोई भी इंस्पायरिंग चीज नहीं है।
ये, जी उत्तर प्रदेश में जो वहां जिसके राजा भैया के ऊपर आरोप मंत्री थे।
इनको लगेगा कि अगर हमें इसी फेट में जाना है तो कोई भी आदमी इस दुनिया में ऐसा नहीं होगा, और भारत की व्यवस्था में तो कम से कम कोई नहीं होगा कि नहीं मैं मर जाऊंगा, मेरा अंत ये होने वाला है, लेकिन ऐसा कोई नहीं करेगा।
चलिए एक आखिरी सब ए, ए, एक भूपेंद्र जी, एक तरफ सरकार आप देखें विसल बॉलर के कहते जो जो लोग भ्रष्टाचार को उजागर करते हैं उसको प्रोटेक्ट करने के लिए कानून बना रहे हैं, दूसरी तरफ जो आपके ईमानदार अधिकारी हैं उनको आप पनिश करते जा रहे हैं।
नहीं देखिए, मैं आपको जो बात कहना चाह रहा हूं वो ये है कि जब तक ईमानदारी के लिए आंदोलन के रूप में जनता नहीं खड़ी होगी, इन इन नेताओं को वोट की आवश्यकता है और वो वोट जब तक उनके खिलाफ नहीं खड़ा होगा तब तक आप इन ईमानदार नेताओं ईमानदार अफसरों को बचाने की किसी भी प्रक्रिया को।
जी। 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 जी।
दिलीप जी, जो लोग ये, ये जो बस लोकतंत्र की परिभाषा जो हमारे देश में हो गई है वो मैं ये समझ रहा हूँ कि लोकतंत्र में चुनाव से पहले लोग मज़बूत होते हैं और चुनाव के बाद तंत्र मज़बूत होता है।
चलिए, बिल्कुल एक एक थर्टी सेकंड में बस।
बस।
इसीलिए हमारे देश की यह दशा है।
अवधेश जी।
कानून विसिल ब्लोअर के खिलाफ तो अपना पाप अपराध छिपाने के लिए बनाते हैं, क्योंकि विसिल ब्लोअर के साथ वही क्यों बना रहे हैं?
नहीं, आप एक तरफ़ कानून बना रहे हैं, एक तरफ़ ईमानदार को प्रताड़ित कर रहे हैं, सजा दे रहे हैं।
नहीं नहीं, आप ही तो, अरे भाई आप ही करते हैं ना। सवाल है कोई आम आदमी तो उसको मारने नहीं जा रहा है ना। प्रश्न ये अपना पाप अपराध छिपाने के लिए ये सारी कुछ की जा रही है। आपका देश जिसको आप कई बार कहते हैं कि ये क्रोनिक कैपिटलिज्म से आगे जा चुका है, एकदम दीमक की तरह सारे इसमें नेता, पूंजी शाह और मीडिया के बड़े खिलाड़ी, उसमें नौकर साहब भी शामिल है, ये सब चूस चूस रहे हैं।
ये नेक्सस का नतीजा है ये।
बस अब नहीं, और जिस चीज के लिए दुर्गा सस्पेंड हुई है वही अब कुछ क्षमा नहीं नहीं, हमारे पास केवल जमीन, जंगल, थोड़ा सा पानी और पहाड़, चार पाँच चार चीजें बची हुई है, ये लूट लेंगे 15-20 साल में, फिर हमारा देश ये भी एक दिन नष्ट हो जाएगा।
वो उसी नेक्स चलिए अवधेश जी बहुत बहुत धन्यवाद पुष्पेंद्र बहुत बहुत धन्यवाद भूपेंद्र जी बहुत बहुत धन्यवाद आप सब लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।